कैसे हराया, कैसे हराया, जिसको सोच रहे थे घर आला कि भाई इसकी एज हो चुकी है, फाइट करने में भी चूक जाते थे और कहते थे कि इनसे हम क्यों फाइट करें, इनकी उम्र निकल चुकी है। और वही Ranvi Shorya जिसकी गेम सभी को पसंद आ रही है, लेकिन फैंडम वार के चक्कर में उनको इतना वोट बैंक नहीं मिल पा रहा, लेकिन वो भी कह रहा है कि मैं जीत के दिखाऊंगा ये शो, क्योंकि मैं अपने दम पे ये शो जीतने आया हूं। तो हम बात कर रहे हैं Ranvi Shorya की, जिन्होंने लवकेश कटारिया को जो भागना था, इतना तेज भागे कि लवकेश कटारिया कोसों दूर रह गए और लाइन क्रॉस करके कर लिया अपने नाम Head Of The House, जो खिताब था जो उनको मिल चुका है, जिसके बाद पूरा का पूरा ग्रुप झूम चुका है। यहाँ पे इतनी खुशी थी कि जब बिग बॉस ने भी उन्हें उनका जब बताया कि आप बनते हो घर के हेड और आपके पास सारी सुविधाएं, सारी पावर है और आपके हिसाब से अब घर चलेगा, तो कहीं ना कहीं बिग बॉस के भी शब्दों में खुशी झलक रही थी कि ये जो जबरदस्त तरीके से गेम खेल रहे Ranvi Shorya, खाली वोटिंग बैंक से और अपने फैंडम के दम पे बस थोड़ा सा वीक पड़ते हैं। बाकी अगर घर के मुताबिक अगर देखें, जहाँ पे घर वाले भी उनको विनर मानते हैं, यहाँ पे armaan Malik हो, कीर्तिका मलिक हो या बाकी घर वाले कह रहे हैं सभी कि भाई ये बंदा इस सीजन का विनर बनना चाहिए। बस फैंडम के दम पे थोड़ा सा वोटिंग हो जाए तो फिर सोने पे सुहागा हो जाए, लेकिन कर दिखाया Ranvi Shorya ने अपने नाम। और जिस हिसाब से इन सभी नौजवानों को अपनी फिटनेस के आगे पानी पिलाते दिखे Ranvi Shorya, तो हो रहा है कि कहीं ना कहीं ये भी विनर बन सकते हैं Bigg Boss OTT season 3 के। बहुत तगड़े तरीके से भागे और जिस हिसाब से उन्होंने सभी को एक एक करके एक एक राउंड से बाहर किया और लास्ट में जब उनका मुकाबला लवकेश कटारिया से हुआ तो लगा कि पतला दुबला सा लवकेश कटारिया ये आराम से इनको Ranvi Shorya को हरा देगा, क्योंकि पिछले कुछ राउंड में लवकेश कटारिया नंबर 1 पे थे और तीसरे चौथे नंबर पे पहुंच रहे थे Ranvi Shorya. लेकिन जब फाइनल की रेस हुई, जहां पे Ranvi Shorya ने अपनी जो एनर्जी बचा के रखी थी वो फाइनल पे इतनी तेज भागे कि कहीं ना कहीं उनमें दिखने लगा कि भैया तो पीटी उषा को भी पीछे छोड़ दे इस उम्र में। तो बस जीत गया Ranvi Shorya, मजा आ गया और उनके हाथ में पावर है। आपका क्या कहना प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को, अ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मैं बहुत खुश हूँ, रणवीर जीत गया, हरा दिया। कैसे हराया?